Hello student, welcome once again. बच्चों कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सभी फिट और फाइन होंगे। प्यारे बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 22, 23 और 24 सॉल्व करेंगे exercise 3b का। बाकी जो मैंने प्रीवियस के वीडियोस बनाए हैं या जो मैं आगे की वीडियोस बनाऊंगा ना, तो इनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ जाकर के केवल आपको All Videos of Chapter 3 में क्लिक करना है, आपको एक ही जगह पर सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इन तीनों क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है मैं आपको कॉपी में समझा देता हूँ। तो देखो ये हमारा 22 नंबर का क्वेश्चन है ना, ये हमारा सेम टू सेम है सेवनटीन नंबर की तरह। जैसे मैंने आपको सेवनटीन नंबर में बताया था, वहाँ पर टू बी सी करके आया था, तो वहाँ पर हमने क्या देखा था कि एक नया फार्मूला हम अप्लाई कर रहे हैं। नया तो नहीं है, पुराना ही फार्मूला जो आप पहले पढ़े हो, बस ये था कि हम लोग वहाँ पर अब दो फार्मूला यूज़ कर रहे थे। जैसे देखोगे आप यहाँ पर एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर और माइनस टू एक्स वाई, ये तीनों चीज़ें हैं। तो इसको हम लोग एक्स माइनस बी का यानी ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। हमारा देखो फॉर्मूला क्या है ना, एक फॉर्मूला होता है ना, x माइनस में अगर y का होल स्क्वायर है, इसको a माइनस बी का होल स्क्वायर वाला कहा, कहा भी जाता है। अगर मैं यहाँ पर x माइनस वाई लिख रहा हूँ तो इसमें कंफ्यूज मत हो जाना कि सर हमने तो a माइनस बी के नाम से पढ़ा था, तो दोनों चीज़ें सेम ही है, बस यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए x माइनस वाई कर रहा हूँ। तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, x का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर माइनस टू एक्स वाई, और यही चीज़ तो हमको यहाँ पर दिया हुआ है, बस टू एक्स वाई को साइड में दे दिया है, बीच में इस माइनस जेड को कर दिया है, तो इस जेड को इधर भगा दो और इसको अंदर ले आओ। तो ये मेरा हो जाएगा एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर माइनस में टू एक्स वाई, और ये जो माइनस जेड का स्क्वायर इसको साइड में कर लेंगे। अब ये मेरा पूरा का पूरा यही वाला फॉर्मूला में अप्लाई हो सकता है, तो बस उस फॉर्मूला में मैं इसको पुट कर दूंगा। ये मेरा एक्स माइनस में वाई का होल स्क्वायर बन जाएगा और ये माइनस का जेड स्क्वायर तो रहेगा ही। अब ये देखो, अब मेरा ये पूरा का पूरा ए का स्क्वायर हो गया और ये पूरा मेरा बी का स्क्वायर हो गया। तो बस A square minus B square वाला जो हमारा फॉर्मूला है ए प्लस बी और ए माइनस बी, उस फॉर्मूला में इसको आप पुट कर दो। तो ये मेरा ए प्लस बी है, तो ए के जगह में मेरे पास एक्स माइनस वाई है, तो ये हो जाएगा मेरा x minus y A plus में बी करना है तो प्लस में मैं जेड करूंगा क्योंकि बी की जगह में यहाँ पर जेड है। उसी तरीके से ए माइनस बी करना है तो ए के जगह में हमारे पास एक्स माइनस वाई है और माइनस बी करना है तो माइनस जेड कर दो, सिंपल, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो एकदम सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपने ट्वेंटी ट्वेंटी वन वगैरह सॉल्व किया है ना तो ये उसके सामने कुछ है ही नहीं। तो ये एक क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया, अभी भी दो क्वेश्चन बचे हुए हैं, आइए ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर उसको कैसे सॉल्व करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो ये देखो, ये हमारा 23 नंबर का क्वेश्चन है, बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है। क्यों है मज़ेदार? क्योंकि यहाँ पर आपको देखिएगा, देखो x square plus two x y plus y square, यानी वही वाला जो फॉर्मूला भी हमने x plus sorry x minus y square जो किया अभी 22 में, वही यहाँ पर प्लस वाला हो जाएगा। एक्स प्लस वाई का square is equal to x का square plus two x y plus y का स्क्वायर, सिंपल। इधर भी हमारे पास देखो वही टाइप से दिया हुआ है, A square plus two A B है ना, फिर माइनस बी स्क्वायर दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे ना, इसको हमारा वही फॉर्मूला में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हम जानते हैं फॉर्मूला में जो पहला टर्म होता है, चाहे वो ए हो या एक्स हो, कुछ भी रहे, वो प्लस वाला रहता है, लेकिन यहाँ पर माइनस है। तो हम क्या करेंगे, माइनस की साइन यहाँ से कॉमन लेंगे सबसे पहले, ठीक है। इधर वाले को एज इट इज उतार सकते हो आप चाहो तो, या फिर डायरेक्ट फॉर्मूला में भी लगा सकते हो, क्योंकि ये तो एकदम पूरा फॉर्मूला में दिया ही हुआ है, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला यहाँ पर से दिख रहा है, तो इसको आप एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर बना दो, आपका टाइम बचेगा। इधर से हम लोग माइनस की साइन को अगर कॉमन ले लेते हैं तो मेरे पास ए का स्क्वायर प्लस वाला हो जाएगा, ये माइनस टू ए बी हो जाएगा, और ये जो मेरा बी माइनस में था ये प्लस का बी स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि माइनस प्लस माइनस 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 प्लस और माइनस प्लस फिर से माइनस होता है, ठीक है। तो अब मेरा ये a square minus two a b plus b square हो गया। तो जो मैंने अभी ट्वेंटी टू नंबर में क्वेश्चन में किया था ना, बस वहाँ पर एक्स माइनस वाई था, ये मेरा ए माइनस वाई हो, ए माइनस बी हो जाएगा केवल। वहाँ पर एक्स और वाई थे, यहाँ पर ए और बी है, तो बस वही फॉर्मूला यहाँ पर लग जाएगा। तो देखो ये बन गया मेरा एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस में ए माइनस बी का होल स्क्वायर, सिंपल, क्योंकि ए माइनस बी का whole square is equal to A का square minus two a b plus b का स्क्वायर होता है। तो ये मेरा क्या हो गया, अब दो फॉर्मूला में हमारे बन गए, दोनों हमारे पास यहाँ पर फॉर्मूला दिए हुए थे। अब यहाँ पर एक और फॉर्मूला लग रहा है, यहाँ पर मेरा देखो ये पूरा का पूरा अब ए का स्क्वायर हो गया, ये पूरा का पूरा मेरा बी का स्क्वायर हो गया। तो बस वही a square minus b square लगा दो, जो मैंने आपको पिछले वाले में बताया, जो हम लोग शुरू से पढ़ रहे हैं, a square minus b square equal to a plus b and a minus b. बस इसी फॉर्मूला में आपको पुट कर लेना है। तो ए प्लस बी, तो ए के जगह में मेरे पास क्या है, ये पूरा है ना, एक्स प्लस वाई है, ये ध्यान रखना। और बी के जगह में क्या है, तो ये मेरा ए माइनस बी जो है वो बी के जगह में है। तो बस ए प्लस बी करना है, तो इसको मैं करूँगा इस तरीके से, एक्स प्लस वाई प्लस में ए माइनस बी, ये हो गया मेरा ए और ये पूरा हो गया मेरा बी। तो ए प्लस बी इतना कंप्लीट हो गया। अब हमको करना है ए माइनस बी, तो फिर से वही काम करेंगे हम लोग, लेकिन इस बार हम लोग देखो यहाँ पर दो टर्म है, तो हम लोग जानते हैं कि साइन वगैरह चेंज होता है, तो एक बार हमको माइनस को ब्रैकेट में करना पड़ेगा, इसलिए मैं पहले से यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट लगा ले रहा हूँ। अब ए माइनस बी करना है, तो ए के जगह में तो मेरे पास एक्स प्लस वाई है, इसको रहने देंगे। माइनस बी करने के लिए हम लोग माइनस की साइन लगाएंगे और इसको ब्रैकेट में उतारेंगे बी वाले के वैल्यू को, तो ए माइनस बी हमारा बी का वैल्यू है, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट लगाया था, क्योंकि इस टाइप से क्वेश्चन मैंने कई बार अभी सॉल्व किया है, तो मैं देखा बार बार जो तो पड़ा था ब्रैकेट का, इसलिए मैंने पहले ही लगा दिया। तो ये तो मेरा x plus y plus a और माइनस बी रहेगा ही, इधर हमारे पास x प्लस वाई रहेगा, ये मेरा माइनस और प्लस माइनस ए हो जाएगा, माइनस और माइनस प्लस बी हो जाएगा। ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। देखा कितना मजेदार क्वेश्चन था, इसलिए आप कभी भी ना क्वेश्चन को समझ करके सॉल्व करो, रटना बिल्कुल भी नहीं है। चलिए जो ट्वेंटी फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है उसे सॉल्व करते हैं हम। तो देखो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर्थ नंबर का, ट्वेंटी फाइव एक्स का square minus ten x plus one दिया हुआ है। हम इसको फिर से उसी तरीके से कन्वर्ट कर सकते हैं, ये मेरा बी का स्क्वायर हो जाएगा, वन है यानी कि वन का स्क्वायर है, एक ही बात होता है, वन का स्क्वायर इक्वल टू वन ही होता है। तो ये मेरा बी का स्क्वायर हो जाएगा, इसको मैं अपन क्या कर सकते हैं, ए का स्क्वायर बना सकते हैं और बीच में हम लोग टू ए बी कर सकते हैं, क्योंकि टेन है ना तो उसको टू ए बी बनाना आसान है, मैं बताऊँगा कैसे बनाना है। और इधर जो मेरे पास माइनस थर्टी सिक्स वाई का स्क्वायर है, इसको थोड़ी देर के लिए रहने दो, पहले इसको समझते हैं। देखो मेरा ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर है ना, इसको मैं क्या कर सकता हूँ, फाइव एक्स का स्क्वायर पूरा पूरा बना सकता हूँ, ये मेरा बन गया ए का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पर हम लोग करेंगे माइनस टू ए बी, क्योंकि हम लोग जानते हैं क्या है, बीच में माइनस की साइन है यानी कि ये मेरा माइनस वाला फॉर्मूला बनेगा। तो फॉर्मूला क्या होता है, ए माइनस बी का whole square equal to A का square minus two a b और फिर प्लस में बी का स्क्वायर, यही मेरा फॉर्मूला होता है। तो ये तो मैंने ए का स्क्वायर बना लिया, अब हमको बनाना है माइनस टू ए बी, इस टेन एक्स को ही माइनस टू ए बी बनाना है। तो टेन एक्स को मैं क्या कर सकता हूँ, माइनस टू मल्टीप्लाई फाइव एक्स लिख सकता हूँ, तो टू फाइव जो टेन एक्स हो जाएगा। और बी भी साथ में अपने को लाना है, तो बी की जगह हमारे पास वन है तो मैं यहाँ पर वन लिख देता हूँ। वन लिखने से इसका वैल्यू में कोई चेंज थोड़ी हो जाएगा, फाइव टू जा टेन और टेन वन जा टेन ही रहेगा, और ये बस जो हमारा एक्स है ये उतर जाएगा। तो इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टेन एक्स आ जाएगा। तो बस हमने माइनस टेन एक्स को इस तरीके से लिख लिया ताकि ये मेरा माइनस टू ए बी हो जाए। अब इधर हमारे पास जो ये बी था इसको उतार दो, वन का स्क्वायर कर दो, तो ये मेरा बी का स्क्वायर बन जाएगा। अब ये हमारा पूरा का पूरा फॉर्मूला बन गया। आप चाहो तो इसको पूरा ब्रैकेट में भी रख सकते हो, नहीं भी रखोगे तो भी चलेगा। साइड में हमारे पास जो थर्टी सिक्स है वाई का स्क्वायर है ना, इसको थोड़ी देर के लिए रहने दो, ये भी काम आएगा, लेकिन अभी रहने दो, पहले इसको कर लेते हैं सॉल्व। तो ये तो मेरा बन गया A square minus two A B plus B square, तो ये मेरा हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए के जगह में फाइव एक्स है, बी के जगह में वन है, तो फाइव एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर बन जाएगा। इस साइड वाले को अब सॉल्व करते हैं। देखो थर्टी सिक्स है ना, तो इसको हम लोग सिक्स कर सकते हैं, सिक्स वाई का होल स्क्वायर, इससे मेरा क्या हो जाएगा सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और वाई का स्क्वायर आ जाएगा। तो अब हो इससे फ़ायदा क्या है, ये मेरा पूरा का पूरा ए स्क्वायर बन गया और ये पूरा मेरा बी स्क्वायर बन गया। तो बस यही जो हमने फॉर्मूला भी पढ़ा, A square minus B square equal to A plus B A minus B, उसी फॉर्मूला में पुट कर दो। तो ए प्लस बी यानी कि five x minus one A है, उसके बाद प्लस बी यानी कि सिक्स वाई प्लस में हो जाएगा, फिर ए माइनस बी तो ये हो जाएगा फाइव एक्स माइनस वन, ये हो गया मेरा ए, और माइनस बी करना है तो बस माइनस में सिक्स वाई कर दो। कितना सिंपल था। तो बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, जो फैक्टराइज वाले क्वेश्चन है ना, बहुत मजा आएगा जब आप एक बार प्रैक्टिस करना शुरू करोगे ना। शुरू में थोड़ा सा दिक्कत करता है, दो चार पाँच क्वेश्चन जब आप सॉल्व कर लोगे ना, उसके बाद आपका जो फॉर्म बोलते हैं ना वो आ जाएगा। बैटिंग में जैसे फॉर्म आता है वो भी फॉर्म आ जाएगी और आप बेहतरीन शॉट मारिएगा। तो चलिए यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है ट्वेंटी फोर्थ नंबर का। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ पर आगे के जो क्वेश्चन हैं उनको भी मैं आपको इसी तरीके से सिंपल मेथड में समझा दूंगा। Thank you for watching.